जय बाबा बर्फानी, भूखे को अन्न प्यासे को पानी। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? बाबा बर्फानी अमरनाथ की कृपा से बहुत खुश होंगे। आप सभी को पता है कि एक जुलाई दो हज़ार तेईस से बाबा बर्फानी अमरनाथ जी की पवित्र amarnath yatra शुरू हो चुकी है। आप amarnath yatra कर रहे हैं या आगे जाने का मन बना रहे हैं या फिर अगले साल जाने का मन बना रहे हैं, तो आज आपको इस वीडियो में पूरी कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है बाबा अमरनाथ की यात्रा से संबंधित। amarnath yatra के लिए आपको कहाँ पहुँचना होगा, पहलगाम और बालटाल दो रास्ते हैं amarnath yatra के, तो कौन सा रास्ता आपके लिए बहुत शानदार रहेगा और कम से कम खर्चे में आप इस यात्रा को कर पाएंगे। बालटाल वाला रास्ता सही है या पहलगाम वाला, विस्तार से इस पर जानकारी देंगे। और घोड़े, पालकी और हेलीकॉप्टर का कितना किराया है ये भी आपको बताएंगे, और खाना में कितना आपका खर्चा होगा या फ्री होगा ये भी आपको बताएंगे, और रुकने के लिए आप कहाँ पर रुकेंगे और रुकने का कितना खर्च आएगा और कितने दिन की यह यात्रा होने वाली है, यानी कि हम बालटाल रास्ते से जाएंगे तो कितने दिन में यह यात्रा कंप्लीट हो जाएगी और पहलगाम वाले रास्ते से जाएंगे तो कितने दिन में यह यात्रा पूरी हो जाएगी, और आरामदायक रास्ता कौन सा है, बालटाल वाला है या पहलगाम वाला है। रजिस्ट्रेशन यानी कि आप जब अमरनाथ की यात्रा करेंगे तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस प्रकार की समस्त यात्रा संबंधित जानकारी हम आपको देने वाले हैं, तो आप वीडियो को कंप्लीट पूरा जरूर देखें और नीचे कमेंट्स बॉक्स में हर हर महादेव, जय बाबा अमरनाथ, भूखे को अन्न प्यासे को पानी अवश्य लिखें। तो चलिए सबसे पहले यह जान लेते हैं कि अमरनाथ कैसे पहुँचे, how to reach Amarnath, यानी कि अमरनाथ पहुंचने के साधन। तो पहला साधन हम आपको बताते हैं बाई ट्रेन। तो आप बाई ट्रेन से जम्मू तवी तक आ सकते हैं, और यदि आप फ्लाइट से आ रहे हैं तो आप डायरेक्ट श्रीनगर के एयरपोर्ट आ सकते हैं। मान लीजिए यदि आप ट्रेन से आए हैं तो आपको उतरना होगा जम्मू तवी, और देश के अलग अलग शहरों से जम्मू तवी के लिए डायरेक्ट ट्रेन है। तो आप ट्रेन से उतरकर स्टेशन के बाहर आएंगे और आपको टैक्सी मिल जाएगी। आप टैक्सी वाले से बोल दें भैया हमको भगवती नगर जाना है, और वह आपसे पचास रुपये किराया लेगा और आपको भगवती नगर के पास में उतार देगा। आप भगवती नगर आ जाएंगे और आकर के आप यहाँ पे रात्रि विश्राम करेंगे। इस प्रकार से डोरमेट्री मिलती है जो कि सौ रुपये पर नाइट का इसमें चार्जेस लगता है। और अब आपको जम्मू से पहलगाम या बालटाल जाना होगा, तो आप रात्रि में ही टिकट बुक कर दें। अर्ली मॉर्निंग आपको बस मिल जाएगी। सुबह हो सकता है आपको टिकट ना मिले, भीड़ यदि ज़्यादा हुई तो, इसलिए आप सुबह का टिकट बुक करके ही रात में विश्राम करें। जिस रूट से आप अमरनाथ की यात्रा कर रहे हैं वहाँ का टिकट आप पहले ही बुक कर दें।
यदि आप पहलगाम वाले रूट से श्री अमरनाथ जी की यात्रा करना चाहते हैं तो आप जम्मू से पहलगाम के लिए जो है बस का टिकट बुक कर दें और ये लगभग छः सौ रुपये का टिकट आपको पड़ेगा और दूरी दो सौ चालीस किलोमीटर जम्मू से पहलगाम की है, जिसमें सात से आठ घंटे आपको पहलगाम पहुंचने में लग जाएंगे। और यदि आप पवित्र अमरनाथ गुफा की यात्रा बालटाल से करना चाहते हैं तो आप बस का टिकट बालटाल का बुक कर दें रात को ही। जम्मू से बालटाल की दूरी तीन सौ साठ किलोमीटर है, लगभग बारह घंटे का सफ़र आपको इसमें तय करना होगा और बस का किराया लगभग आठ सौ रुपये है। हम आपको यहाँ बता दें, एसी बस से आप जाएंगे तो आठ सौ चालीस है, डीलक्स बस का पाँच सौ पचपन है और सेमी डीलक्स का चार सौ पाँच रुपये है पहलगाम तक का किराया। और जम्मू से बालटाल एसी बस का बारह सौ सत्तर रुपये, डीलक्स बस का सात सौ साठ रुपये और सेमी डीलक्स बस का किराया है छः सौ पचपन रुपये। तो आप चाहे बालटाल जाएं या फिर पहलगाम, आपको पहुंचते पहुंचते रात या शाम हो जाएगी और रात और शाम को आपको विश्राम वहीं करना है। यानी कि आप बालटाल पहुंच गए हैं तो आपको बालटाल में नाइट स्टे करना है और आप पहलगाम गए हैं तो आपको पहलगाम में ही नाइट स्टे करना है। तो ये तो हो गई पहुंचने की बात, आप लोग किस प्रकार से पहुंच सकते हैं। अब आपको किस चीज़ की आवश्यकता पड़ेगी, डॉक्यूमेंट सबसे पहले जान लेते हैं। तो पहला डॉक्यूमेंट है पंजीयन यानी कि रजिस्ट्रेशन। बिना रजिस्ट्रेशन के आप नहीं जा सकते और रजिस्ट्रेशन करा देंगे तो उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन में चाहिए मेडिकल सर्टिफिकेट यानी कि हेल्थ सर्टिफिकेट। ये दो डॉक्यूमेंट्स आपको बेहद ज़रूरी है, बिना इनके आप यात्रा नहीं कर पाएंगे। तो ये पंजीयन सत्रह अप्रैल से शुरू हो चुके हैं और अभी भी चल रहे हैं, तो आप करा सकते हैं। तो लेकिन कराने से पहले थोड़ा इस वीडियो को पूरे ज़रूर देख लें, क्योंकि हम आपको जानकारी देने वाले हैं। जब आप पंजीकरण कराएंगे तो आपको वहाँ पर रूट बताना होगा कि आप किस रूट से जा रहे हैं, आप बालटाल से होके जा रहे हैं या फिर आप पहलगाम से होके जा रहे हैं। तो पहलगाम और बालटाल हम जान लेते हैं, दोनों रूटों को अच्छे से समझ लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पहलगाम से अमरनाथ गुफा की रूट की। तो पहलगाम से अमरनाथ की गुफा की दूरी लगभग उनचास किलोमीटर है और इसमें पहलगाम से चंदनवाड़ी की दूरी है सोलह किलोमीटर, यानी कि आपको टैक्सी या कुछ साधन मिल जाएगा पहलगाम से चंदनवाड़ी तक और चंदनवाड़ी से ही आपका ट्रैक शुरू होगा, यानी कि बत्तीस किलोमीटर चंदनवाड़ी से अमरनाथ गुफा बत्तीस किलोमीटर है, बत्तीस किलोमीटर आपका ट्रैक शुरू होगा। तो मान लेते हैं आप पहलगाम आ गए हैं और आपको पहलगाम में रुकना, तो यहाँ पे टेंट की सुविधा आपको मिलेगी। तीन सौ रुपये पर नाइट में आप यहाँ पे टेंट में स्टे कर सकते हैं और खाना फ्री रहेगा। अब सुबह आपको उठना है और पहलगाम से टैक्सी पकड़ना है और चंदनवाड़ी आपको जाना है, जो कि आपसे डेढ़ सौ रुपये किराया लेंगे, यानी कि सोलह किलोमीटर पहलगाम से चंदनवाड़ी और चंदनवाड़ी से ही ट्रैक आपका शुरू होगा और चंदनवाड़ी से अमरनाथ की गुफा की दूरी लगभग बत्तीस किलोमीटर है। तो चंदनवाड़ी से आप जय बाबा बर्फानी बोलकर ट्रैक शुरू करेंगे और चंदनवाड़ी से बारह किलोमीटर शेषनाग में आपका पड़ाव है अगला, और आपको नाइट स्टे जो है अब शेषनाग में करना है। चार सौ रुपये टेंट के लगेंगे और फ्री आपका खाना रहेगा। फिर अगले दिन आप ट्रैक शुरू करेंगे शेषनाग से पंचतरणी तक और यह लगभग चौदह किलोमीटर दूर है पंचतरणी शेषनाग से।
अब यदि आप ज़्यादा थक गए हैं, आपको लगता है, तो आप यहाँ पर पंचतरणी में नाइट स्टे कर सकते हैं, या भी आपके चार सौ लगेंगे, या फिर आप चल सकते हैं क्योंकि पंचतरणी से पवित्र अमरनाथ गुफा मात्र छः किलोमीटर है। और या आप चाहें तो डायरेक्ट दर्शन करके ही नाइट स्टे आप श्री अमरनाथ में कर सकते हैं टेंट में। यहाँ भी आपके चार सौ रुपये पर नाइट लगेंगे टेंट के और खाना आपका फ्री रहेगा। तो इस प्रकार से आप पहलगाम से बाबा बर्फानी अमरनाथ की यात्रा कर सकते हैं और यह यात्रा पहलगाम के रास्ते से चार से पाँच दिन की होती है और इसमें खर्चा लगभग दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये के बीच में आता है। अब बात करते हैं दूसरा रूट यानी कि बालटाल से त्रिगुफा अमरनाथ यात्रा की। तो बालटाल आप पहुंच जाएंगे तो नाइट स्टे आपको बालटाल में करना होगा। बालटाल पे आपको चार सौ रुपये पर नाइट के टेंट के लगेंगे, आपको खाना यहाँ भी फ्री रहेगा। अब बालटाल से मात्र चौदह किलोमीटर अमरनाथ की गुफा है और आप ये एक दिन में ही कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि आप सुबह बालटाल से चलेंगे, शाम और रात तक आप अमरनाथ पहुंच जाएंगे और दर्शन करके या आप पहले नाइट स्टे कर लें और फिर सुबह दर्शन कर सकते हैं और वापस आप आ सकते हैं। तो इस प्रकार से दो से तीन दिन की यात्रा बालटाल से लगती है अमरनाथ में और पहलगाम से हमने चार से पाँच दिन का आपको बता ही दिया है। अब बात कर लेते हैं दोनों रास्तों का, हम कंपेयर कर लेते हैं कि कौन सा रास्ता सरल है कौन सा कठिन है। लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें कि बालटाल के रास्ते से खर्च कम आता है, अभी उसमें पच्चीस सौ आ रहा था तो उसमें पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच में आता है। तो चलिए अब कंपेयर कर लेते हैं बालटाल और पहलगाम के रास्ते की। तो सबसे पहले बात करते हैं पहलगाम से अमरनाथ गुफा की। तो पहलगाम से चंदनवाड़ी जाना होता है और चंदनवाड़ी से लगभग बत्तीस किलोमीटर अमरनाथ की गुफा है। और यह रास्ता हम आपको बता दें काफ़ी चढ़ाई वाला नहीं है, काफ़ी कठिन रास्ता नहीं है, एकदम ढलान वाला रास्ता है और समतल रास्ता है। और इसी रास्ते पर आपको बहुत सारे साधन मिल जाएंगे, पालकी, घोड़ा, खच्चर। ये रास्ता लंबा ज़रूर है, समय ज़्यादा लगता है, लेकिन आप आसानी से इस ट्रैक को पूरा कर सकते हैं। अब बात करते हैं बालटाल की। तो बालटाल से अमरनाथ की गुफा की दूरी चौदह किलोमीटर है, लेकिन एक, ये एकदम खड़ी चढ़ाई है। यहाँ जल्दी जल्दी सांस फूलने लगती है, ऑक्सीजन की कमी आ जाने आने लगती है और जो है आप ज़्यादा नहीं चढ़ पाते हैं और बार बार आपको रुकना पड़ता है। और यहाँ पे साधन की बात करें, घोड़े पालकी बहुत कम रहते हैं क्योंकि खड़ी चढ़ाई है, इसलिए अधिकतर पहलगाम वाले रास्ते में खच्चर, घोड़े और पालकी आपको मिल जाएंगे। अभी उनकी भी हम रेट बताने वाले हैं और हेलीकॉप्टर की भी रेट बताने वाले हैं। यदि आप पैदल भी नहीं चल सकते हैं तो आप हेलीकॉप्टर से इसकी ये यात्रा कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे पहले हम आपको बता दें कि आप सभी अमरनाथ गुफा जा रहे हैं तो आपने माता वैष्णो देवी की चढ़ाई ज़रूर की होगी। तो आपने देखा हो कि एक रास्ता होता है, दूसरा सीढ़ियाँ होती हैं। सीढ़ी एक बार चढ़ने के बाद आप कहते हैं भैया अब इससे हम नहीं चढ़ेंगे, आप भले लंबा रास्ता तय करेंगे। तो वही बात है कि पहलगाम का लंबा रास्ता है, और जो बालटाल वाला वो एकदम खड़ी चढ़ाई है तो उसमें थकते जल्दी हैं। तो बस यही अंतर पहलगाम और बालटाल से है। बालटाल से समय कम लगता है, कठिन चढ़ाई है, खड़ी चढ़ाई है और खर्च कम आता है। लेकिन पहलगाम से सुगम चढ़ाई चढ़ाई है, सुगम रास्ता है, खर्चा ज़्यादा लगता है, समय भी ज़्यादा लगता है। तो अब ये आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको किस रास्ते से जाना है। जो अधिकतर बुजुर्ग लोग होते हैं वो अधिकतर पहलगाम वाला रास्ता चुनते हैं और ये पुराना रास्ता है। हाँ, आप ये कर सकते हैं कि पहलगाम वाले रास्ते से आप जाएं और लौटते समय आप बालटाल वाले रास्ते से आ जाएं। दोनों रास्ते का आप जो है रोमांच भी देख लेंगे, व्यू भी देख लेंगे और दृश्य भी देख लेंगे। तो चलिए अब आपको बता देते हैं पालकी, घोड़े और हेलीकॉप्टर का किराया। तो ये हम आपको बता रहे हैं बाया पहलगाम, यानी कि पहलगाम होकर आप amarnath yatra जाते हैं तो घोड़े का किराया सात से आठ हज़ार रुपये है एक तरफ का, पालकी का चौबीस हज़ार रुपये लगभग एक तरफ का, और हेलीकॉप्टर का साढ़े चार से साढ़े पाँच हज़ार रुपये तक दोनों तरफ का। ये हमने पहलगाम रूट से बताया। तो दोस्तों इस प्रकार से आप आपकी अमरनाथ की यात्रा कंप्लीट कर सकते हैं। तो कंप्लीट हमने इसमें जानकारी दी है और कोई क्वेश्चन है आपका नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम आपको बता दें Amarnath Yatra में खर्चा कम आता है चाहे आप किसी रूट से जाएं, क्योंकि यहाँ पर ठहरने का भी बहुत कम पैसा लगता है और खाने खाना तो एकदम फ्री होता है। इसलिए आप केवल जो जम्मू तक आए हैं, जम्मू से बालटाल या पहलगाम जाते हैं उसका किराया जोड़ लें, बाकी इधर तो आपका बहुत कम लगता है। तो बोलिए जय बाबा बर्फानी की। भूखे को अन्न, प्यासे को पानी। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आपके कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।